Everyone, welcome to our YouTube channel government jobs corner. आज की इस वीडियो में मैं आपको अपडेट देने जा रहा हूँ Class 10th और 12th का रिज़ल्ट कब तक आएगा। यहाँ पे एलेवेंथ की भी थोड़ी सी बात कर लेंगे, पर मेजरली फोकस होगा हमारा Class 12th और टेंथ का, और किसका रिज़ल्ट जो है पहले आएगा, क्या जो अभी इलेक्शन चल रहे हैं उसकी वजह से कुछ इम्पैक्ट पड़ेगा, पास मार्क्स कितना है ये जानना है आपको। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपको सब कुछ समझ आ जाएगा कब तक रिज़ल्ट आएगा, क्या करना है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। बाकी एक रिक्वेस्ट आपसे, अगर आपने हमारा जो है WhatsApp Group ज्वाइन नहीं किया है, WhatsApp Group की लिंक होगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसे ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। वहाँ पे आपको मैं देखो वीडियो तो लास्ट एक मंथ से भी नहीं आई है, बहुत कम वीडियोज़ आती हैं, इसीलिए आप व्हाट्सअप ज्वाइन करके रखिएगा। वहाँ पर आपको सभी अपडेट्स मिलते रहते हैं, टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं, जैसे अपडेट आती है वहाँ पर शेयर कर दी जाती है। और चलिए अब हम बात करते हैं जो रिज़ल्ट है वो अब आपका कब तक आएगा। सबसे पहले ये क्या निकाला है मैंने, ये है ऑफिशियल कैलेंडर जो इशू किया गया है Jkbose के द्वारा। मैं अपने घर से बना के नहीं लाया हूँ, ये Jkbose के द्वारा जो है यहाँ पे इशू किया गया है। पहली बात, यहाँ पे जो ये ऊपर की चीज़ें ये आपको नहीं देखनी, क्यों? ये था जो है जब रेगुलर में आपने एग्ज़ाम्स दिए थे, हम बात यहाँ पे कर रहे हैं बाई एनुअल की, जो आपने बाई एनुअल का एग्ज़ाम दिया उसका रिज़ल्ट कब तक आएगा। ये जो है ये वाली लाइन, इसमें भी आपने ध्यान नहीं देना है, क्योंकि ये बात है हार्ड जोन के स्टूडेंट्स की, जो जम्मू डिवीज़न, कश्मीर या लद्दाख से हैं। हम डायरेक्टली बात करते हैं यहाँ पे प्राइवेट जो बाई एनुअल स्टूडेंट्स हैं 2024 के, उनका रिज़ल्ट देखो साफ तौर पर लिखा है, उनका रिज़ल्ट जो है कब तक देखने को मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए, बात की जाएगी जो यहाँ तक है ये एग्ज़ाम के बारे में, रिज़ल्ट का मैं समझाता हूँ कैसे आपको पता चलेगा। ये इतना रखेंगे हम स्क्रीन, अब देख लीजिएगा, मैं दिखाता हूँ आपको कैसे पता चलेगा। यहाँ पे देख लीजिए, ये है रिज़ल्ट का डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट्स, और ये है कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन। ये है एग्ज़ाम कंडक्ट करने के ये तीन चीज़ें हैं, टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ, और ये है रिज़ल्ट वाली, इस साइड वाली तीन। तो हम बात करने वाले हैं रिज़ल्ट के बारे में। तो यहाँ पे देख लीजिएगा जो आपका रिज़ल्ट है Class 10th और ये प्राइवेट का थर्ड वीक ऑफ अक्टूबर, कब लिखा है? Third week of October. Class 10th का जो रिज़ल्ट लिखा गया है वो थर्ड वीक ऑफ अक्टूबर। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं हम Class 12th की। Class 12th की जो यहाँ पे देख लीजिए Class 12th और उनका result first week of October में देखने को मिलेगा। देखो ऐसा अभी कई सारे बोलेंगे कि इम्पैक्ट पड़ेगा जो इलेक्शंस हुए हैं, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट ये हम्म, हम्म। अभी आप देख रहे हो जम्मू यूनिवर्सिटी या कोई और यूनिवर्सिटी, उन्होंने जो अपने रिज़ल्ट निकाले थे, चाहे रेगुलर के हों प्राइवेट के हों, निकाल रहे हैं, एक के पीछे एक निकाल रहे हैं, कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला। रिज़ल्ट अगर यहाँ पे लिखा है तो आ जाएगा। जैसे सबसे पहले आपको अब पता चल गया होगा, सबसे पहले आएगा Class 12th का, आफ्टर देन Class 11th का देखने को मिलेगा, फिर उसके बाद आपको Class 11th का लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर में देखने को मिलेगा। Class 12th का जो रिज़ल्ट है फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में देखने को मिलेगा। अगर नहीं देखने को मिलेगा इसका मतलब ये है ज़्यादा से ज़्यादा आप और मान सकते हो चार पाँच दिन ऊपर नीचे हो जाएगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला है। रिज़ल्ट आपका ऑन टाइम ही आपको देखने को मिलेगा तीनों क्लासेस का। ये थी रिज़ल्ट के बारे में अपडेट। बाकी जो अब पूछ रहे हैं पास मार्क्स के बारे में, जिनका डाउट है पास मार्क्स जो हैं कितने हैं, कितना पास मार्क रखा गया है। देखो भाई, अगर पास मार्क के ऊपर आपको डिटेल वीडियो चाहिए किसी भी क्लास की, Class 10th में तो ज़्यादा सब्जेक्ट्स हैं नहीं, और अगर किसी को ऐसे पर्सनली पूछना भी है कि किसी सब्जेक्ट में कितने हैं, व्हाट्सअप कर दीजिएगा। व्हाट्सअप ज्वाइन करने का तरीका मैंने बताया, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन करके वहाँ पे एडमिन्स आएगा, वहाँ पे मैसेज कर दीजिएगा, या तो यहाँ पे नंबर आप नोट कर लीजिए nine six eight two six zero eight seven seven one, इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कीजिएगा। बाकी मैं बोलूँ पहले ही आप ग्रुप ज्वाइन कीजिएगा, फिर एडमिन्स में जाके मैसेज कर दीजिएगा मेरे को, मैं आपको बता दूंगा आपके किस सब्जेक्ट में कितना पास मार्क है। जितने भी आपने सब्जेक्ट्स दिए होंगे आप मैसेज कर देना, मैं आपको बता दूंगा। बाकी अगर आपको डिटेल्ड वीडियो चाहिए, देखो टेंथ में तो सिर्फ पाँच सब्जेक्ट हैं, पाँच से छः सब्जेक्ट्स होते हैं, तो उनमें मैं बता दूंगा। जो अलेवेंथ ट्वेल्थ किया है उसमें डिटेल्ड वीडियो जो है एक फॉर्मेट बनाना पड़ेगा, उसमें मैं आपको पूरा समझाऊँगा कि कितना पास मार्क रहेगा। जैसे इंग्लिश अभी एट्टी की होती है, पहले हंड्रेड की होती थी, इसमें बहुत सारी कन्फ्यूजन है, वो मैं ज़रूर क्लियर करूँगा। बाकी ऑल द बेस्ट जिन्होंने अपने एग्ज़ाम दिए हैं, और hope for the best results. और एक बात और साथ ही साथ कि जो अपने रेगुलर एग्ज़ाम्स हैं उन्हें मत भूलिए, जो आपके मार्च में होने वाले हैं। हाँ, अगर किसी का थोड़ा ऊपर नीचे हुआ है रिज़ल्ट, उसको तो टेंशन, उसको तो मन ही नहीं लगना है पढ़ाई में, वो तो सोच रहा होगा रिज़ल्ट आ जाए मैं देख लूँ क्या हुआ है उसके बाद बात करूँगा। पर अगर आपको थोड़ा सा भी लगता है कि नहीं आ, मेरा चालीस बन रहा है, मेरा पैंतालीस बन रहा है, एक्सटर्नल की बात कर रहा हूँ, इंटरनल मिला के नहीं, एक्सटर्नल के, तो डेफिनेटली आप जो है अपने रेगुलर एग्ज़ाम्स की तैयारी शुरू कर दीजिएगा, क्योंकि अगले साल आपको यही सेम चीज़ देखने को ना मिले कि आप फेल हो गए, फिर दोबारा यानी रीअपेयर आए, फिर आपको दोबारा से जो है बाई एनुअल में एग्ज़ाम देना पड़ा। तो यही थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.